चलिए आज बनाते हैं हम फिर से सूजी का चटपटा कुरकुरा सा स्नैक, जो कि कम समय के साथ साथ बहुत ही मज़ेदार लगेगा आपको खाने में। यानी कि जब आप इसको खाएंगे तो आपको इसमें कचौड़ी, समोसे सभी का टेस्ट मिलने वाला है, वो भी सिर्फ और सिर्फ एक ही स्नैक में। जी हाँ, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, बनाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए, मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। Hello everyone, welcome back to my channel Zaika Apne Ghar Ke में मैं ज्योति आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं ये सूजी का चटपटा सा स्नैक्स। उसके लिए मैंने पहले गैस पर एक पैन रख लीजिए, ठीक है। उसमें मैंने डाला है एक कप पानी। जी हाँ, सिर्फ और सिर्फ एक कप पानी, उसके साथ आधा छोटा चम्मच नमक स्वाद के अनुसार, ठीक है। जैसे ही हल्का गर्म हो जाएगा हमारा पानी, इसके बाद इसमें हम क्या करेंगे ना, जिस कप से आप पानी लेंगे उसी कप के नाप से आप यहाँ पर सूजी लेंगे। जी हाँ, मेज़रमेंट का आप ध्यान रखिएगा। एक कप पानी, एक कप सूजी, दो कप पानी, दो कप सूजी, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हम एक कप से पहले बनाएंगे और इस सूजी को जब तक कि डो की फॉर्म में ना आ जाए ना, बढ़िया से कंटिन्यूसली उसको चलाते हुए डो की फॉर्म में ले आइए। सूजी है, जल्दी से पानी एब्जॉर्ब कर लेती है, दाना बढ़िया से फूल जाना चाहिए हमारा। आप चाहें तो इस स्टेज पे दो चार चम्मच जो है ऑयल की डाल सकते हैं। जब हमने नमक डाला था आप तब भी डाल सकते हैं या फिर आप इस यहाँ पर भी डाल सकते हैं, दोनों चॉइस है आपकी, लेकिन बनाना आपको है, कब डालना है ये आप देखिए। मैंने, मैं कहती हूँ कि आप दोनों जगह पर कभी भी डाल सकते हैं, यानी कि नमक की जगह पर भी और यहाँ पर भी। मेरा जो सूजी का डो था वो परफेक्ट डो के फॉर्म में आ गया है। इसको हम निकाल लेते हैं एक बढ़िया सी प्लेट में ठंडा होने के लिए। सूजी यहाँ पर बढ़िया से ठंडी हो जाए। ये देखिए, पहले भी मैंने आप लोगों के साथ सूजी के स्नैक्स वगैरह की रेसिपी शेयर की है, अगर आप देखना चाहेंगे तो मैं लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, ठीक है। वो भी बहुत ही मज़ेदार बने थे, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। सूरी, सूजी जो है मेरी यहाँ पर बढ़िया से ठंडी हो जानी चाहिए। जब आप इसको हाथ लगाएं तो बढ़िया से हैंडल होनी चाहिए आपकी सूजी। इतने गरम गरम में हमको काम नहीं करना है। जैसे ही सूजी ठंडी हो जाए इसमें मैं डालूंगी दो उबले हुए आलू। जी हाँ, सिर्फ और सिर्फ दो उबले आलू से हमारा बढ़िया सा काम हो जाएगा। तो दो आलू को हमको है ना पर कद्दूकस करके लेना है। क्यों लेना है? ताकि जो इसके चंक्स वगैरह हैं ना, गुठलियाँ वगैरह हैं, वो हमारे नाश्ते को डिस्टर्ब ना करें, वो बढ़िया सा एकदम देखने में भी फ्रेश फ्रेश सा लगे, ठीक है। यानी कि एकदम फिनिशिंग वाला बने हमारा नाश्ता, गुठलियाँ वगैरह कुछ भी नहीं आए, इसलिए हमने यहाँ पर अपने जो आलू को कद्दूकस किया है, उबले हुए आलू को कद्दूकस किया है। सिर्फ और सिर्फ दो आलू के साथ हम मैंने बनाएंगे ये।
जैसे ही आलू घिस जाएंगे सारे के सारे, इसमें हम कुछ बेसिक से मसाले डालेंगे, जैसे कि स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक हुआ, ठीक है, मोटी कुटी काली मिर्च का पाउडर है, अंदर तक चटपटा फ्लेवर आना चाहिए ना तो ज़रूर डालिएगा। थोड़े से मैंने चिली फ्लेक्स डाले हैं और फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जी हाँ ज़रूर डालिएगा, बहुत मज़े का लगता है। और आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर कस्तूरी मेथी का भी लिया है, आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर सफ़ेद तिल का यूज़ किया है, जो कि हमारा नाश्ता जो है दिखने में भी बहुत ज़्यादा बढ़िया लगेगा और फ्लेवर फ्लेवर तो मस्त आने वाला है। उसी के बाद मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच ज़ीरा डाला है और इन सभी चीज़ों को बढ़िया से हमको क्या क्या करना है, मिक्स। जी हाँ, बढ़िया से मिक्स करेंगे सूजी के साथ। सूजी अभी मेरी हल्की फुल्की गर्म है, गरम गरम में, ज़्यादा गर्म नहीं, हल्की फुल्की गर्म है। अगर सूजी चिपक रही हो हाथों में, आलू हन डाले ना, इसलिए हो सकता है कि चिपके और हो सकता है ना भी चिपके किसी किसी के। अगर जिसके चिपके तो वो हल्का सा ऑयल लगा सकते हैं हाथों में। जब जब चिपके तब तब आप हाथों में ऑयल लगाइए और बढ़िया से अपने सूजी को डो को यहाँ पर चिकना कर लीजिए। ये देखिए मेरे हाथ में फिर से चिपका था, मैं फिर से यहाँ पर ऑयल लगा रही हूँ। सूजी का जो डो है ना, इसको बढ़िया से यहाँ पर सेट करके यानी कि मिक्स करके आप रख दीजिए। जब ये थोड़ी सी और सेट हो जाएगी, प्रॉपर ठंडी हो जाएगी, फूल जाएगा थोड़ा सा दाना, दाना बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा ना हमारी सूजी का, तब इसमें हम काम करना चालू करेंगे। जी हाँ, रेस्ट ज़रूर दीजिएगा, सिर्फ और सिर्फ टेन मिनट्स के लिए, ज़्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ टेन मिनट्स के लिए। और आप देख सकते हैं दस मिनट के बाद ही कितना बढ़िया सा हमारा जो सूजी का डो है यहाँ पर बढ़िया से सेट हो गया है। आप फिर से यहाँ पर तेल लगा सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है कि एक ही बार लगाना है हमको हाथों में ऑयल। फिर से थोड़ा सा हाथों को चिकना कर लीजिए और जो ये डो है ना सूजी का, इसको अब आप जो है दो पार्टों में डिवाइड कर लीजिए। जी हाँ, ये देखिए इसको हमने दो पार्टों में डिवाइड कर लिया है। अब हम इन दोनों की ना बढ़िया सी एक लोई बना करके तैयार कर लेंगे। जी हाँ, जितनी बड़ी बने कोई बात नहीं, कोई परेशानी नहीं, हमको इतनी बड़ी ही लोई चाहिए कि फटाफट काम होने वाला है और कोई भी समय आपका नहीं वेस्ट होगा। ताकि इसलिए मैंने यहाँ पर इन सभी डो को ना दो पार्टों में डिवाइड कर लिया ताकि हमारा नाश्ता ना बढ़िया जल्दी से जल्दी बन करके तैयार हो जाए। अब हम क्या करेंगे ना, एक किचन टॉप पे यहाँ पर हल्का सा ऑयल लगाएंगे और अपनी लोई को जो हमने रखी थी ना इसको बढ़िया से बेल लेंगे। आधा इंच हमको मोटी रखनी है यहाँ पर अपनी रोटी को, यानी कि जो हमने सूजी का नाश्ता रख बेला है ना, इसको कॉर्नर्स को इसको कट कर देंगे बढ़िया से। स्क्वायर शेप हम इसकी ले आएंगे बढ़िया से। और जो कॉर्नर्स ये निकले हैं ना, इसको फेंकिए बिल्कुल भी नहीं, इसको आप एज it is रखिए, इसको आप फ्राई कर सकते हैं ऐसे ही ऐसे ही, ठीक है। अब हम क्या करेंगे ना, अपने नाश्ते को एक बढ़िया सी शेप देंगे। मैं यहाँ पर नॉर्मली शेप दे रही हूँ, आप देख रहे हैं मैं लंबे में अपने नाश्ते को यहाँ पर तैयार कर रही हूँ। आप चाहे तो इससे छोटे पीस भी कर सकते हैं, इसको गोल शेप भी दे सकते हैं।
को इसको ट्रायंगल भी शेप दे सकते हैं, कोई भी शेप दीजिए अपने मनपसंद की। मैंने इसको ना बेसिक सी शेप दी है जो कि सभी इजीली बना सकें। तो यहाँ पर हमारा नाश्ता जो है रेडी हो चुका है फ्राई होने के लिए, तलने के लिए। तो पहले से ही तेल मैंने गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। इस नाश्ते को ना फ्राई करने के लिए ज़्यादा तेल की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, आप चाहे तो बहुत कम तेल में भी इसको फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मेरा यहाँ पर तेल ना ना ज़्यादा कम है ना ज़्यादा ना ज़्यादा है। तो बढ़िया अच्छे तेल गरम में हमको ये नाश्ता जो है फ्राई करना है, कम तेल बिल्कुल भी नहीं चलेगा, ठीक है। अच्छे से गरम गरम तेल में हमको इसको फ्राई करना है जब तक कि जो झाग है ना ये सेटल ना हो जाए, कम ना हो जाए, जब तक आप इसको टच मत करना, छेड़ना नहीं बिल्कुल भी। और जैसे ही झाग थोड़े से सेटल हो जाएंगे, आपको दिखेगा हल्का हल्का जो है कलर आना स्टार्ट हो गया है हमारे नाश्ते पर, तब आप इसको यहाँ पर जो है गैस को मीडियम कर सकते हैं, लो नहीं मीडियम। और फिर अपने नाश्ते को अलटते पलटते गोल्डन फ्राई कर लीजिए। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना ये नाश्ता देखने में, मतलब कि क्या बात है, आज तो मज़ा ही आने वाला है। तो बस एक कप सूजी और दो आलू से बनने वाला ये चटपटा स्नैक बहुत ही मज़ेदार लगता है बनाने में और खाने में तो कोई बात ही नहीं है। चलिए इसको हम बढ़िया से निकाल लेते हैं। बहुत जल्दी फ्राई भी हो गया, आप देख सकते हैं कितना प्यारा सुनहरा सा कलर आया है। इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और फिर से मैं तेल जो है गरम करूँगी और फिर अपना नेक्स्ट बैच यहाँ पर डालूँगी। एकदम से मत डालना, तेल को फिर से आपको गरम करना है तभी आप अपना नेक्स्ट बैच यहाँ पर डालिएगा। और फिर से अपने हाई फ्लेम पर, लो टू मीडियम फ्लेम पर चाहे तो आप फ्राई कर सकते हैं। तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म कुरकुरा चटपटा कम टाइम में बनने वाला स्नैक, जो कि सूजी और आलू से बनाया हमने। मैंने सूजी और आलू से बहुत सारे स्नैक की रेसिपी पहले ही अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी है, आपने उसे बहुत सारा प्यार दिया है। मैं बेहद ही खुश हूँ कि आपको इतनी पसंद आ रही हैं। I hope कि आपको ये रेसिपी भी उतनी ही पसंद आएगी। एंड लुक एट this, ये कितना क्यूट और सुंदर, अंदर से देखिए कितना खस्ता बना है ये। देखिए मैं तोड़ के जब दिखा रही हूँ कितना अच्छा लग रहा है और कुरकुरा बना है एकदम, और चटपटा चटपटा तो बेहद ही बना है। तो बच्चे के साथ साथ ये बड़ों को भी बहुत ही मज़े का लगेगा ये नाश्ता। बस हो सकता है कि आप एक बार ट्राई करें तो आप बार बार इसे बनाएं, ठीक है। तो किस किस को पसंद आई है मेरी छोटी सी स्नैक की रेसिपी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। किस किस ने ट्राई किया है वो भी मुझे बताइएगा, किस किस का कैसा बना है। और मेरी इस वीडियो को आप कौन से शहर से देख रहे हैं वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो please guys like share subscribe करना ना भूलें। मिलूंगी अगली बार एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.